नमस्ते, मेरे वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इससे पहले मैं आपके सामने डाली थी sambar masala, जो बहुत ही पसंद किया आप लोगों ने, बहुत प्यार दिया। अब मैं लाई हूँ biryani masala, जिसके लिए एक कढ़ाई को गरम कीजिए और आंच को मीडियम रखिए। धनिया लीजिए एक चम्मच, एक चम्मच लीजिए जावित्री, उसके बाद चक्र फूल लीजिए, हरी इलायची डालिए और कुछ लौंग है देखिए। उसके बाद है दालचीनी, उसके बाद तेज पत्ता डालें और ये है पीपल और ये काली मिर्च है। सभी को दो दो चम्मच के हिसाब से डालिए। सरसों डालिए दो चम्मच, खसखस डालिए एक चम्मच और जीरा दो से तीन चम्मच लीजिए, शाही जीरा भी लीजिए। और गैस को धीमी रखते हुए इसे पाँच मिनट तक बिल्कुल लो आंच पर अच्छी खुशबू आते तक, मसाला ड्राई होते तक आप इसे फ्राई कर देना है धीमी आंच पर। अब मिक्सी चलाना है, इसलिए हम तेज़ पत्ता को कट कर लेते हैं छोटे टुकड़ों में। किचन वाली कैंची से इसे कट कर लीजिए और बिल्कुल धीमी आंच पर इसे पाँच मिनट तक फ्राई होने दीजिए। हल्का फ्राई होने के बाद यहाँ पे कुछ लाल मिर्च डालें, जैसे तीन से चार लाल मिर्च ले रही हूँ। इसे भी डालकर मिक्स कर दीजिए। अगर आपके पास कड़ा हल्दी हो तो कूट कर वो भी आप डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैं हल्दी का पाउडर का इस्तेमाल करूँगी, जो कूटा हुआ हल्दी पाउडर है तो उसका इस्तेमाल मैं करूँगी पाउडर के रूप में। तो देखिए मसालों को, सारे मसाले बिल्कुल ठंडा हो जाने चाहिए। देखिए ये कूटा हुआ हल्दी पाउडर एक चम्मच ले रही हूँ और एक पिंच ऐसा इसमें साल्ट डालिए और इसे दरदरा सा पाउडर बनाना, बिल्कुल बारीक बनाना नहीं है और इसे छानना भी नहीं है, क्योंकि biryani masala जो है एकदम सा बारीक नहीं होता है, दरदरा ही होता है और इसे छानते भी नहीं है। तो देखिए ग्राइंड बढ़िया सा करने के बाद इसे हवा टाइट बंद बर्तन में डब्बे में डालकर आप इसे स्टोर कर लीजिए। जब भी बिरयानी बनाना हो तो इसे यूज़ कर सकते हैं। इस मसाले से मैं बिरयानी कैसे बनाना आपके सामने अगले वीडियो में बताऊंगी। Thanks for watching friends, thank.